परिचय तनुज, तुम क्या देख रहे हो? मैं डिस्कवरी चैनल पर वाइल्ट सफारी देख रहा हूँ वाँ, ये तो बहुती रोचक और ग्यानवर्दक कारिक्रम है आदित्ते, क्या तुम किरपया कुछ किनारे हटोगे? मेरा रिमोट काम नहीं कर रहा है क्या ये आप कर रहा है? हाँ, धन्यवाद लेकिन ऐसा क्यों हुआ? जब तुम रिमोट के सामने आ गए तो इसने काम क्यों नहीं किया? क्या तुम्हें पता नहीं कि अवरक्त किरणे यानी इंफ्रारेट रेज शरीर से होकर नहीं गुजर सकती? अवरक्त किरने ये क्या होती है? जब हम टीवी रिमोट का बटन दबाते हैं तो ये एक अवरक्त के तरंग उसर्जित करता है जो टेलिवीजन के सेंसर तक जाती है जब कोई वस्तू रिमोट के सामने आ जाती है तो तरंग उस वस्तू को भेद नहीं पाती इसलिए रिमोट काम नहीं करेगा यदि इसके मार्ग में कोई वस्तू आ जाए लेकिन रेडियो सिग्नलों में ये किस प्रकार संभव है? जो बहुत लंबी दूरियों तक गमन करते हैं तरंगे अनेक प्रकार की होती हैं जिनके अपने विशेष्ट गुण धर्म होते हैं रिमोट कंट्रोल अवरक्त किरणों पर कारे करता है जबकि रेडियो प्रसारण रेडियो तरंगों पर कारे करते हैं अवरक्त किरणों की आवरित्ती रेडियो तरंगों से उच्चतर होती है और तुम जानते हो कि जिन तरंगों के आवरित्तियां उच्छतर होंगी उनकी भेदन शक्ती कम होगी ठीक है मुझे मेरा उत्तर मिल गया इस बारे में जानना तो सजमुच रोजग लग रहा है और मैं इस बारे में अधिक जानना चाहता हूँ चाहत्रो आज हम वैदुत चुम की ये तरंगों के बारे में और अधिक अधियन करेंगे उत्यशे इस पार्ट के अंत में आप निम्ण करने में सक्षम हो जाएंगे विस्थापन धारा को परिभाशित करना मैक्सवेल के समिकरण को जानना वैदुत चुम की ये तरंगों को परिभाशित करना हाथ्सके प्रयोगों का वलन करना वैदुत चुम की ये तरंगों की प्रकृती का वलन करना और वैदुत चुम की ये स्पेक्ट्रम का विश्लेशन करना विस्थापन धारा समय के साथ विद्धुत फ्लक्स के परिवर्थन के कारण विद्धुत परिपत के कुछ भाग के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा विस्थापन धारा कहलाती है एक संधा रित्र पर विचार करें जिसे धारा आई को नियतांक रखते हुए आविशित किया गया है एम्पियर के नियम के अनुसार वक्र C के परितह B का रेखा समाकल C से आभद प्रिष्ट के माध्यम से प्रवाहिद धारा I के म्यू नौट गुने होने चाहिए इसका आशे है कि प्रिष्ट S1 के लिए B.DL का सम्वृत समाकल बराबर म्यू नौट आई लेकिन प्रिष्ट S2 के लिए जिसके माध्यम से धारा प्रवाहिद नहीं होती है B.DL का सम्वृत समाकल बराबर शूने इसकार्थ है कि यहाँ एक विसंगती है संधा रित्र प्लेटों के बीच में अचालक में परिवर्तन शील विद्ध क्षेत्र से संबद धारा अवश्य होनी चाहिए प्लेटों पर आवेश परिवर्तन की दर एपसिलोन नौट डी बटे DT आफ E A जो एपसिलोन नौट डी फाई इबटे DT है अता विस्थापन धारा निमन होगी ID बरावर एपसिलोन नौट डी फाई इबटे DT प्रिष्ट S2 के माधिम से विस्थापन धारा का परिमान प्रिष्ट S1 के माधिम से चालन धारा के परिमान के समान होगा अब MPR करनियम निमन रूप लेता है B.DL का सम्रित समाकल बराबर μू नौट कोड़े आई प्लस एपसिलोन नौट डी फाई इबटे डीटी मैक्सवेल का समीकरण मैक्सवेल के समीकरण कहलाने वाले निमने चार समीकरण वैदुत चुमकत्व के मूल भूत समीकरण कहलाते हैं एक, विद्व सम्मंधी गाउसनियम E.DA का सम्रित समाकल बराबर q बटे एपसिलोन नौट दो, चुमकत्व सम्मंधी गाउसनियम B.DA का सम्रित समाकल बराबर शुनने तीन, फिराडे का नियम E.DL का सम्रित समाकल बराबर माइनस D, फाई B बटे डीटी 4. Ampere Maxwell Neum B.DL का संवरित समाकल पराबर μ0 IC+, μ0 Epsilon 0 D5 E2 DT वैद्दुत चुम की ये तरंगे वैद्दुत चुम की ये तरंग एक दूसरे से समकोन पर तथा प्रसार की दिशा के भी समकोन पर विद्दुत एवं चुम की एक्षेतर सदिशों में परिवर्तन के कारण दिक स्थान में उत्पन विक्षोप होता है ये तरंगे अनुप्रस्थ प्रकृति की होती है मुक्द आकाश में इन तरंगों का वेख प्रकाश के वेख के पराबर होता है जो की तीन गुणा दस की खात आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है वेख्दुद चुमकी तरंगे त्वरितिया अवमंदित आवेश या LC परिपत द्वारा उधपन्य की जाती है एम तरंगों की आवरिति एक बटे दो पाई अंडरूट LC होती है उधारण आईए वेख्दुद चुमकी तरंगों का एक उधारण देखें एक समतल वेख्दुद चुमकी तरंग में विदुद क्षेत्र दो गुणें 10 की घात 10 हर्ट्स की आवरिति तथा 48 वोल्ट प्रति मीटर के आयाम से जया वक्रिये दोलन करता है क तरंग का तरंग देठ कितना है धोलाय मान चुमकी क्षेत्र का आयाम कितना है ग चुमकी क्ष vigil के ओसत उदजा घनत्व के समतल विदुद क्षेत्र का ओसत उदजा घनत्व दिखाएं आईए इसका हल देखें दिये गए मान निम्न है नियो बराबर दो गुड़ां दस की खाथ 10 हर्ट्स ए नॉट बराबर 48 वोल्ट प्रति मीटर क हम जानते हैं कि लेबडा बराबर सी बटे नियो मानों को प्रतिस्थापित करने तथा गरना करने पर हम तरंग का तरंग देड़ एक देशमलाव पांच गुड़ां दस की खाथ माइनस दो मीटर प्राप्त करते हैं खर हम जानते हैं कि बी नॉट पराबर ए नॉट पटे सी मानों को प्रतिस्थापित करने तथा गरना करने पर हम चुम्प की एक शेतर का आयाम एक दशमलाव छे गुणे दस की खाथ माइनस साथ टेसला प्राप्त करते हैं गर विद्द दिक शेतर का ओर्जा घनत्व एक बटे एपसिलोन नॉट ई वर्ग है चुम्मकिय क्षेत्र का उर्जा घनत्व एक बटे दो μू नौट बी वर्क है हम जानते हैं कि E बराबर CB तथा C बराबर एक बटे अंडरोट मू नौट एपसिलोन नौट उपरोक्त दोनों समीकरणों को हल करने पर हम विद्ध क्षेत्र का उर्जा घनत्व चुम्मकिय क्षेत्र के उर्जा घनत्व के सम्तुल्ले प्राब्त करते हैं हाच का प्रियोग हाच के प्रियोग एक प्रेरख कुंडली को धातो के दो बड़े गोलों से जोड़ा गया है, जिनके बीच संधा रित्र के लिए संकीर्ण इस्थान है प्रेरख कुंडली से गोलों में कम वोल्डता के स्पंद प्रेशित करते हुए परिपथ में विद्द दोलन प्रेरित किये जाते हैं और एक गोले को धना वेशित तथा दूसरे को रणा वेशित करते हैं इस आयने तवस्था में वायू अंतराल में इलेक्ट्रोन तथा आयन परिपत के समान आवरित्ती नियू के साथ आगे पीछे दोलन करते हैं। इस प्रक्रिया के परिणाम जोरूप नियू आवरित्ती की वैदुत चुम किये तरंगे उत्पन्न होती हैं। ये परिपत एक ट पाश होता है जो दोनों गोलों से संयोजित है जिसका अपना ग्रियाशील प्रेरण, संधारिता तथा दोलन की प्राक्रितिक आपरित्ती है। प्रेक्षण। जब ग्राही की अनुनादी आपरित्ती प्रेशित्र के अनुरूप होती है तो प्रेशित्र से ग्राही तक उर प्रेशित्र में अंत्राल के अभी लंबवत होता है तो ग्राही अंत्राल में स्फोलिंग प्रकट नहीं होते अर्थात वैदुत चुमकिये तरंगें संसूचित नहीं की जाती हैं। जब दोनों अंतराल समांदर होते हैं, तो ग्राही अंतराल में स्फूलिंगों का उत्पादन अधिक्तम होता है. वैतुत चुमकिये तरंगों की प्रकृती वैतुत चुमकी तरंगे उधासीन होती हैं, इसलिए ये विद्वत तथा चुमकी एक्षेत्रों द्वारा विक्षेपित नहीं होती वैतुत चुमकी तरंगों में परावर्तन, अपवर्तन, वैतिकरण, विवर्तन तथा द्रोवन के गुण धर्म प्रदशित होते हैं वैतुत चुमकी तरंग में वैत्युतिक तथा चुमकी एक्षेत्र सदेव समान कला में होते हैं वैतुत चुमकी तरंग में विद्व सदिश प्राकाशिक प्रभाव हेतु उत्तरदाई होता है तथा प्रकाश सदिश भी कहलाता है वेद्धुत चुमकिये तरंग में तरंग संचरण की दिशा में उर्जा का प्रसार विद्धुत तथा चुमकिये क्षेतर सदिशों के माध्यम से होता है एक वैदुत चुमकिय तरंग में विदुत उर्जा घनत्व तथा चुमकिय उर्जा घनत्व के मान बराबर होते हैं पदार्त मात्यम में वैदुत चुमकिय तरंगों की चाल निम्न समीकरन द्वारा व्यक्त की जाती है नियू बराबर सी बटे अन वैद्धुत्चुम किये स्पेक्ट्रम वैद्धुत्चुम किये तरंगों का वर्गी करण वैद्धुत्चुम किये स्पेक्ट्रम की आवरित्ती के अनुसार किया जाता है। एक प्रकार की तरंग तथा दूसरे प्रकार की तरंग के बीच कोई सबस्ट विभाजन रेखा नहीं होती। वर्गी करण मोटे तौर पर इस पर आधारित होता है कि तरंगे किस प्रकार उत्पन्न या संसूचित की जाती है। आए घर्टे तरंग देर्द के क्रम में इन विभिन प्रकार की वैद चुम की तरंगों का वड़न करें। रेटियो तरंगे निम्नतर आवरित्ती की रेटियो तरंगे विद्ध दोलग परिपतों के उप्योग द्वारा समानिता चालक तारों में आवेशों की त्वरतकती से उत्पन्न होती हैं। ये रेडियो तथा टेलिवीजन संचार प्रणालियों में उप्योग की जाती हैं। इनकी आवरिती परास समानिता 500 किलो हर्ट से लगभग 1000 मेगा हर्ट तक होती है। सेलिलर फोनों में अत्युच्य आवरिती बेंड की रेडियो तरंगों का उप्योग करके ध्वनी संदेशों का आदान प्रदान किया जाता है। सूख्ष्म तरंगें सूख्ष्म तरंगों की आवरिती 3 गीगा हर्ट से लेकर 300 गीगा हर्ट परास तक होती हैं। जिन्हें विशेश प्रकार की निर्वात नलिकाओं जैसे की क्लाइस्ट्रोन, मैगनेट्रोन और गन डायोट से उत्पन्य किया जाता है। उच्च आवरिती या लगू तरंग तरंगों की कारण ये प्रतिरक्षा एवं विमान संचालन में रडार प्रणालियों के लिए उप्योगी होती हैं। माइक्रोवेव अवन सूख्म तरंगों का घरेलू अनुप्रयोग है। अवरक्त तरंगें इनका तरंग देर्थ 10 की घात माइनस 3 मीटर से लेकर 7.8 गुणे 10 की घात माइनस 7 मीटर तक होता है। ये तरंगे अड़ों तथा गर्म पिंडों से उत्पन्न होती हैं और कई बार उश्म तरंगे भी कहलाती हैं। उद्योगों, औशधियों, खगोल विज्यानादी में इनके अनेक अनुप्रयोग हैं। अवरक्त विकरण हरित ग्रह प्रभाव में भी एक महत पून भूमी का निभाता है। अवरक्त संसूचकों का उप्योग भू उपक्रहों में सेन प्रयोजनों से तथा फसलों की वृध्धी का प्रेक्षन करने के लिए किया जाता है। घरों में रिमोट स्वीचों में अवरक्त तरंगों का व्यापक उप्योग किया जाता है। ये ऐसी तरंग देर्थ वाला संकीन बैंट होता है जिसके प्रती हमारे रेटिना सम्मेदनशील होते हैं। इसकी परास लगभग 4 गुणे 10 की घाथ 14 हर्ष से लगभग 7 गुणे 10 की घाथ 14 हर्ष तक होती है। परमाणों और अनों के घटकों विशेश रूप से इलेक्ट्रोनों की गतियों में आंतरिक समायूजन के परिणाम सो रूप उनके द्वारा प्रकाश उत्पन किया जाता है। प्रकाश द्वारा नेत्र पर उत्पन होने वाले विभिन सम्वेद रंग कहलाते हैं, जो वेद्द चुम की तरंगों की आवरित्ती या तरंग देर्थ पर निर्भर होते हैं। विभिन जन्तू, विभिन परास के तरंग देर्थ के प्रती सम्वेदी होते हैं पराबैगनी किरणे इसमें 400 नैनोमीटर से लेकर लगभग 0.6 नैनोमीटर तक की तरंगे आती हैं ये तरंगे परमानों एवं अनों द्वारा वैद्यूतिक विसरजनों में उत्पन्न की जाती हैं सूर्य पराबैगनी विकरण का एक अत्यंद शक्ति शाली स्रोत है और धूप तामरता के लिए यही कारक मुखिता उत्तरता ही है लेकिन इसका दिकांश भाग ओजोन परत द्वारा अफशोशित कर लिया जाता है बड़ी मात्राओं में पराबैगनी प्रकाश मानुव पर नुकसान दे प्रभाव डालता है वेल्डिंग आर्क द्वारा बड़ी मात्रा में पराबैगनी विकरण उत्पन होता है जिससे अपनी आखों को उस रक्षित रखने के लिए वेल्डर विशेश काज के बने चश्मे पहनते हैं यूवी किरणों का उप्योग नेतर सरजरी में किया जाता है तथा यूवी लेंब जल शुदकों में किटानों को मारने के लिए उप्योग किये जाते हैं X किरणे X किरणों का तरंग देर्थ लगभग 10 नैनो मीटर से लेकर 10 की घात माइनस 4 नैनो मीटर तक होता है X किरणे किसी धात्विक लक्ष पर उच्च उर्जा वाले इलेक्ट्रोनों की बोचार कराते हुए उत्पन की जा सकती है X किरणे जिन पदार्तों से गुजरती हैं उन्हें वियोजित या आयनित करते हुए उसके परमाणूं और अणों को प्रभावित करती है X किरणे चुकिस से ये अनुप्रयोगों जैसे की चुकिस सा में नैदानिक उपकरणों तथा कुछ प्रकार के कैंसरों के उपचार में उप्योग की जाती है गामा किरणे ये वैदुत चुम की तरंगे ना भी किये अभिक्रियाओं से उत्पन होती है गामा किरणे वैदुत चुम की स्पेक्टरम की उपरी आवरित्ती परास में आती हैं और इनका तरंग देर्थ लगभग 10 की घात माइनस 10 मीटर से लेकर 10 की घात माइनस 14 मीटर तक होता है गामा किरणे अनेक रेडियो धर्मी पदार्थों द्वारा उत्पन्न की जाती हैं और नाभी की ये रेक्टरों में बड़ी मात्राओं में उपस्तित रहती हैं ये विकरण रेडियो धर्मी नाभी कों द्वारा भी उस सर्चित किये जाते हैं जो किस्सा में कैंसर कोशिकाओं को नश्ट करने के लिए इनका उप्योग किया जाता है क्या आप जानते हैं मैक्सवेल ने समय के साथ परिवर्तनशील विद्द और चुम्ब की एक शेतरों के बीच संबंद स्थावित किया तथा इसके लिए समीकर्णों का सैथ परिस्तावित किया उन्होंने दिखाया कि प्रकाश एक व्यद्द चुम्किय तरंग है उन्होंने रंग द्रिष्टी का मातरात्मक सिध्धान्त विक्सित किया दीरक तरंगों की उचा लगू तरंगों से कम होती है अंद्रिक्ष से दीर की तरंगे प्रित्वी के वायु मंडल में आसानी से प्रवेश कर जाती हैं प्रित्वी के उपर 45-250 मेल तक विस्तरित आयन मंडल रेडियो तरंगों को परावर्दित कर सकता है व्याती करण प्राप्त रेडियो संकेतों की गुणवत्ता को प्रभावित करके ध्वाने को विक्रित कर सकता है या टेलिवीजन चुद्र को छायाओं में बदल सकता है साराश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं समय के साथ विद्धुत फ्लक्स के परिवर्थन के कारण विद्धुत परिपत के कुछ भाग के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा विस्थापन धारा कहलाती है वैदुत चुमकिये तरंग एक दूसरे से समकोन पर तथा प्रसार की दिशा के भी समकोन पर विद्धुत एवं चुमकिये क्षेतर सतीशों में परिवर्तन के कारण दिक स्थान में उत्पन विक्षोब होता है वेद्ध चुमकी तरंगों में परवर्तन, अपवर्तन, व्यातिकरण, विवर्तन तथा धुरुवन के गुण धर्म प्रदाशित होते हैं वेद्ध चुमकी तरंग में विद्ध उर्जाखनत्व तथा चुमकी उर्जाखनत्व के मान बराबर होते हैं आवरित्ती के अनुसार वैदृत चुमकिये तरंगों का वर्गी करण वैदृत चुमकिये स्पेक्ट्रम कहलाता है रेडियो तरंगें चालक तारों में आवेशों की त्वरतकती से उत्पन्न होती हैं द्रिश्य प्रकाश हमारे आसपास की वस्तूओं से उस सर्चित या परवर्तित होता है जो हमें विश्व के बारे में सूचनाई उपलब्द कराता है हमारे नेत्र इस परास के तरंग देर्द के प्रती सम्वेदन शील होते हैं गामा किरुने अनेक रेडियो धर्मी पदार्थों द्वारा उत्पन्न की जाती हैं और रेडियो धर्मी नाबिकों द्वारा भी उत्सर्जित की जाती हैं